Hey hello everyone, welcome back to my youtube channel. तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ cream की recepi, जो कि हम पाउडर cream से बनाएंगे। इंग्रेडिएंट की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो सबसे पहले हम बर्तन को सेट करेंगे। बर्तन सेट करने के लिए हमें दो तरह के बर्तन चाहिए। पहला चाहिए हमें एक बड़ा बर्तन और दूसरा चाहिए हमें छोटा बर्तन। बड़े बर्तन के अंदर छोटा बर्तन अच्छे तरीके से फिट हो जाना चाहिए। उसके बाद हम लेंगे ice cubes. बड़े वाले बर्तन में हम ice cubes को ट्रांसफ़र कर देंगे। ice cubes डाल देंगे हम बड़े वाले बर्तन पे। उसके बाद हम छोटे वाले बर्तन को उसमें अच्छे तरीके से फिट कर लेंगे। किस तरह से फिट करना है आपको वीडियो में वो दिख रहा होगा। उसके बाद हम इसमें हम डालेंगे milk छोटे वाले बर्तन में, और आपको एक कंटेनर दिख रहा है उसी कंटेनर के हिसाब से हम उसमें डालेंगे cream. Cream nearly ten tablespoon के बराबर है। उसके बाद हम उसके बाद हम cream को ब्लेंड कर देंगे ब्लेंडर की मदद से। जैसा कि आप देख सकेंगे वीडियो में मैं उसे किस तरह से ब्लेंड कर रही हूँ। धीरे धीरे हमें उसे ब्लेंड करना है। cream और milk को अच्छी तरीके से ब्लेंड करते रहें। लगभग पाँच से दस मिनट हम उसे ब्लेंड करेंगे। अच्छे तरीके से उसे ब्लेंड करते रहना है। cream रेडी है या नहीं ये हमें कैसे पता चलेगा, ये आपको वीडियो में देखने आगे मिलेगा। अच्छे से उसे ब्लेंड करते रहे। अब मैंने यहाँ पे पाउडर शुगर डाला है। हम पाउडर शुगर को धीरे धीरे करके डालेंगे। आप पाउडर शुगर को स्किप भी कर सकते हैं। पाउडर शुगर डालने से cream जो है वो मीठा लगेगा और cream का एक अलग फ्लेवर आएगा। धीरे धीरे हम मैं उसे मिक्स करते जा रही हूँ ब्लेंडर की मदद से। लगभग मैंने cream को दस से पंद्रह मिनट के लिए मिक्स किया था। अब जैसा कि आप देख सकते हैं cream जो है वो ऑलमोस्ट ब्लेंड हो चुका है। तो cream रेडी है या नहीं ये आपको कैसे पता चलेगा वो देखिए। जब आप cream को उल्टा लटकाएंगे, अप अपसाइड डाउन करेंगे तो cream जो है वो नीचे नहीं गिरेगा। अगर cream जब नीचे नहीं गिरता है इसका मतलब cream जो है वो रेडी हो चुका है। Thank you for watching. Do subscribe for more such video. Like, comment and share.